असलाम आगे शुडेंट्स आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं टॉपिक वह चेप्टर नम्बर स्री एस ब्लॉक एलिमेंट का टॉपिक है इसका नाम है केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एस ब्लॉक एलिमेंट में हम ने स्टेडी कर रहे हैं अलकली मेटल्स और अलकलाइन अट मे मेटल्स हैं हम उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज करेंगे और उनको इस्टेडी करने पछे पहले कुछ एहम बात जानना बडला जरूरी है के एस ब्लॉक में जितने भी मेटल्स हमारे पास और उनकी प्लीमेटल्स हं और उनकी हम इताइनों होते हैं यह उनकी रेक्टिविटी इसके रवार अगर मैं रेक्टिविटी सीरीज के ट्रेंड की बात करूं के रेक्टिविटी इंगरीज कैसे होती है अगर मैं S-Block की बात करूं तो student S-Block में अगर आप down the period मूफ करेंगे, down the group मूफ करेंगे, for example, मैं 1A की आपस बात करूं, तो 1A में हमारे पास down the group बिताएंगे, तो lithium होगा, sodium होगा, potassium, rubidium, cesium इस तरह से आप पस metals होंगे, इसी तरह अगर आप 2A की बात करें, group 2A जिसमें alkaline and metals होते हैं, तो beryllium है, magnesium है, जो उसमें बताया है कि यह दोना element इतने ज्यादा रेक्टिव नहीं होते, जबकि अगर आप नीचे series में जाए, calcium, strontium और barium तो यह फिर और radium यह फिर reactivity series में आते हैं, यहां हमारे पास film में आपको यह बात बताना चाहरा हूँ कि reactivity increases down each group, ठीक है, reactivity increase होती है, यानि down the group आपकी reactivity increase होती है, अगर मैं कहूँ बताएं, lithium, sodium, potassium, rubidium में सबसे जादा reactive कौन है, तो आप कहेंगे, rubidium जो है, आपके पास सबसे जादा reactive metal है, इंचाहर के अंदर, इसी तरह अगर मैं आप से बूछ चूँ कि बताएं, calcium और strontium में reactive कौन है, तो आ अगर मैं आप से बताएं, potassium और calcium में ज्यादा reactive कौन है, ठीक है, अगर along the period पूछा जाएं आप से या इन दो groups के बारे में पूछा जाएं, के 1A के metals, यानि alkali metals ज्यादा reactive होते हैं, या आप मैंने mention किया है, के alkali metals are more reactive than corresponding alkaline nut metals, यानि जितने भी alkali metals हैं, 1A के metals हैं, वो minus metals, ठीक है, इसका मतब यह है कि अगर मैं, potassium और calcium की बात करूंगा तो आप कहेंगे, sir, potassium is more reactive than calcium, because potassium and calcium are the corresponding two elements of 1A and 2A, and this, the element of 1A are more reactive than the element of 2A, इसी तरह, अगर मैं कहूं कि इन तमाम की तमाम S-block element में सबसे ज्यादा reactive कौन है, तो आपका जवाब एक ही आएगा, cesium is the most reactive among all S-block elements, जितने भी S-block element है हमारे पास, जितने भी alkali metals और alkaline metals है, उसमें cesium वो वाहिद element है, जो बहुत ज्यादा reactive होता है, यह MCQs में भी आसकता है, आप से पूछ सकता है examiner, तो यह तमाम बातें आपको पता होना चाहिए है, तो यह तमाम बातें आपको पता होना चाहिए है, तो हम क्या करेंगे student, हम इसमें alkali metals और alkaline metals, दोनों metals का reaction करवाएंगे different, जो है वो reacting species है, for example, हम halogen को add करवाएंगे इन पर, 1A के साथ भी halogen correction करवाएंगे, 2A के साथ भी करवाएंगे, इसी तरह hydrogen correction करवाएंगे, water correction करवाएंगे, nitrogen करवाएंगे, और देखेंगे के product में क्या बन बनता है, और 2A से करवाएंगे पर क्या बनता है, आईए चलते हैं, number one मैं start करूंगा, reaction, number one property chemical start करने जा रहा हूं, और यह है reaction with halogen, इसकी equation, equations important है, और exam में यह equation point of view से आ सकता है, reaction with halogen, halogen का मतलब है, chlorine, fluorine, bromine, iodine, इन सब से अगर आप reaction करवाएंगे अपने metal का, तो क्या result मे बनेगा, अच्छा, student मैं काम करूँगा, जब भी कोई reaction करवाँगा आपको यहां पर, तो उसको पहले generalized form में लिखूँगा, generalized का मतलब यह है, कि जितने भी one A के metals हैं, देखें, जितने भी one A के metals हैं, जितने भी one A के metals हैं, लिखें, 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 अब मैं किसी भी S block element को लो, one A group से, ठीक है, मैं लेता हूँ one A group से, metal मैंने M लिया है, generalized आपको लिखवा रहा हूँ, M लिखूँगा तो आप समझ जाएंगे, मैं one A की बात कर रहा हूँ, M का reaction में करवाना चाह रहा हूँ, X2 से, क्योंके halogen हमेशा, halogen को generalized form में X लिखते हैं X means halogen, X के अंदर chlorine भी उसकता है, bromine B, iodine B, fluorine कोई भी आप इसमें halogen ले सकते हैं, और 2 का मतलब यह है कि हमेशा diatomic form में मिलता है, आप सब को बता है, chlorine Cl2 की form में पाए जाता है, BR2, I2 यह सब diatomic form में हमारे पास पाए जाते हैं, जब भी हम 1 A के metal, यानि M का 1 A metal, मतलब इसक क्या बचेगा, आपके पास मनेगा M X, अब यहाँ एक बात समझ नहीं है, student, क्यों M X मन रहा है, M X 2 क्यों नहीं मन रहा, metal of 1 A की valency होती है, प्लस 1, ठीक है, और chlorine, bromine, iodine, fluorine सब की valency होती है, माइनस 1, अगर मैं valency नहीं लिखूंगे, इसकी प्लस 1 और इसकी माइनस 1, तो इस दोने दुसरे क्रॉस करेंगे, और कोई भी आपका subscribe में कोई number नहीं आएगा, जबके balance करने के लिए, आप ही कहेंगे, तो आप यहां पे 2 लगाएंगे, और metal 2 हो गए तो आप यहां पे 2 लगाएंगे, यह मैंने एक general statement लिखी है, general equation लिखी है, इस general equation में आप कोई भी halogen पुट करें, और 1 A का कोई भी metal पुट करें, आपकी equation सेम आएगी, आईए example लेते हैं इसकी, अगर मैं metal 1 A मेंसे मैंने लि X the CL, तो NACL बना, आप इसको balance करेंगे, तो यहां पर भी आप 2 लगाएंगे, और यहां पर भी आप 2 लगाएंगे, तो this is known as the halogenation, आप इसको halogenation भी कह सकते हैं, कि हमने halogen add करवाया है, halogen रेक करवाया है, halogen को किससे 1 A के metal से, और नदीजदन आपके बास salt बन चुका है, इसी तरह जैसे मैंने students आपको 1 A के metal के बारे में बताया, इसी तरह अगर मैं 2 A के metal के बारे में बात करूँ, तो 2 A के metal को हमने represent किया है M' से, आईए, अब M' से equation रिखूंगा, M' it means the metal of 2 A, alkaline of metal, when reacted with halogen, it will form M' X, अब फिर से balance की बात करेंगे students, तो यहां पर आपके पास 2 आ यहां पर M' था, यहां पर M' 2 आएगा, वज़ा इसकी यह है, कि जितने भी second group के, 2 A group के जितने भी metals है, उनकी valence होती है, plus 2, क्योंकि उनके autonomous में 2 electron होते हैं, वो 2 electron को lost करते हैं, और plus 2 valence है, जब कि chlorine की valence या halogen की valence माइनस 1 है, और अगर मैं यहां पर plus 2 और minus 1 रिखूंगा तो cross होगा, और 2 आपका chlorine के साथ तीचे आएगा, अब इसको balance करने की भी जरुवत नहीं है, यहां पर metal 1 है, metal 1 है, halogen 2 है, halogen 2 है, छीगे students, अब मैं यह आपको generalize form लिख आई है, अब मैं लिखूंगा किसी भी metal को लेकर, आप 2 A group में से कोई भी metal जो है, वो select करे, मैं calcium कर र chloride, CaCl2, ठीक है, और यह valency cross करके बनाया है, मैंने, CaCl2, आप इसको मैं mention कर सकते है, यह हमारे पास reaction with halogen, तो इसको हमने पहली chemical property यहां पर complete कर ली है, जिसमें हमने से किसी भी S block element को, चाहे वो 1 A का हो, या 2 A का हो, हम जब उसको halogen से reaction करवाएंगे, तो नतिचतन, metal का salt बन जा अब हम जाएंगे student, second property की तरफ, second property आपकी है, reaction with hydrogen, reaction with hydrogen, hydrogen का मतलब है, कि hydrogen gas से आप reaction करवाना है, H2, यहां पे CL2, जो halogen होते हैं, वो CL2 होते हैं, यह एक्सटू होते हैं, और hydrogen पो सिर्फ होती हैं, लेहाज हम H2 से reaction करवाएंगे, और फिर से student, मेरी यह वाली जुबाद आप 2A metals हैं, उसको मैं M से रप्रेजंट करूँगा, और 2A metals को मैं M' से रप्रेजंट करूँगा, आईए इसकी equation पे focus करते हैं, जब मैं metal लिया है, 1A का, जब उसका reaction में hydrogen से करवाऊंगा, तो नतीज़तन यह बन जाएगा M H, ठीके Q student, क्योंके फिर वही बात, कि 1A के metal की valency plus 1 होती है, hydrogen की minus 1 होगी, एक तो क्रॉस करेंगे, और यहां पर नीचे subscribe में कुछ भी नहीं आएगा, जब के balance करने के लिए आप यहां पे 2 लगाएंगे, और यहां पे 2 लगाएंगे, और अब इसकी जगा मने के कोई metal ताल के रेख लें आप लोग, मैं यहां पे डालता हूँ और लीथियम, देखें, लीथियम को अगर मैं यूज कर रहा हूँ, और लीथियम के साथ hydrogen gas का रेक्शन करवाऊंगा, तो नतीजे में लीथियम हाइडराइट बनेगा, और यह रेक्शन आप पहले हाइडरोजन के चेप्टर में पढ़ चुके हैं, लीथियम अगर आप हाइडरोजन से करवाते हैं, तो हाइडरोजन अपना हाइडराइट मना लेगा और वो इस फॉर्म में आप पाया जाएगा, इसी तरह, अगर मैं 2A ग्रुप की बात करूँ, यानि अल्कलाइन अर्थ मेटल सी बात करूँ, तो अल्कलाइन अर्थ मेटल को M' से करते हैं, अगर ये हाइडरोजन से रेक करेंगे, तो ये क्या बनाएंगे? M' H2, फिर वही बात जो मैंने यहाँ कही थी, जिस तरह यहाँ M' H2 बन गया था, इसी तरह यहाँ पर M H2 बन जाएगा, इस इस तरह आप इस आइनिक हाइडराइट, ठीक है, क्यूंके इसमें मे जब हाइडरोजन से रेक करते हैं, तो ये आइनिक हाइडराइट नहीं मनता, ये पॉलिमरिक हाइडराइट बनता है, ठीक है, इसकी नेचर नहीं होती, बैरिलियम से जब हाइडरोजन मिलेगा, या मैगनीशन से जब हाइडरोजन मिलेगा, तो ये आइनिक हाइडराइट नहीं बनाएगा यह polymeric hydrate बनाएगा लेहाज़ा मैं हापे लिखूंगा भी कि जब M- hydrogen से मिलेगा इसकी condition यह होती है कि आपके पास जो M- है वो calcium हो सकता है वो stratum हो सकता है वो barium हो सकता है लेकिन magnesium और beryllium नहीं हो सकता ठीक है मैंने यह साइब लिख दिया था कि आपको याद रहे कि इस metal में जब भी metal आएगा second group का तो वो इन में से आएगा आईए मैं लेता हूं calcium को अगर मैं calcium correction hydrogen gas से करवाऊंगा तो इसके नतीजे में calcium hydrate बन जाएगा which is CAH2 calcium hydrate और इसको भी balance करने की जरुवत नहीं है जैसे हमने इसको balance नहीं किया था ठीक है यहाँ पर student मैं second जो है equations यानि chemical property आपके साथ शेयर कर चुका हूं first ही how S block element which is alkali metals and alkaline and panels how they rate with halogen and hydrogen इस तरह हमने दोनों properties आपके सामें डिस्क्स करनी है अब मैं जाओंगा third property की तरफ और वो है रेक्षिन with oxygen ठीक है student reaction with oxygen पढ़ने जा रहे हैं हम यह पढ़ने से पहले आपको यह बताएंगे कि oxygen की जो oxidation state होती है वो vary करती है ठीक है different compound में different होती है अगर मैं कहूं sodium sodium की oxidation state आपको हमेशा plus one नजर आएगी किसी भी compound में चले जाएंगे आपको plus one मिलेगी इसी दिए इसको बारे में बात नहीं कर रहा है मैं इस वक्षिजन मेरा target है oxygen की oxidation state आपको minus two मिलती है ज्यादा तर minus one भी मिल सकती है और minus half भी मिल सकती है ऐसे तमाम compounds, molecules जिसमें O की valency, O की oxidation याणि oxygen की oxidation state minus two होती है वो बनाते हैं oxides ठीक है जिसमें oxygen की oxidation state minus one होती है वो बनाते है पर oxide इसी तरह जिसकी oxidation state minus half होती है जिसमें oxygen की oxidation state उसे कहते हैं super oxides ठीक है अब हमें ये बात याद रखनी है हमेशा कि तमाम ऐसे compounds याद मॉलिकूल जिसमें oxygen की oxidation state minus two है वो oxides कहलाएंगे जिन में minus one हो पर oxide कहलाएंगे जिसमें minus half oxidation state है oxygen की वो super oxide कहलाएंगे अब आपका सवाल होगा सर हमें कैसे पता सलेगा कि S block में ये तमाम metals है lithium भी oxygen से रख कर सकता है sodium भी potassium भी rubidium भी cesium भी इसी तरह ये सारे भी रख कर सकते हैं कौन oxide बनाएगा, कौन par oxide बनाएगा और कौन super oxide बनाएगा ये हमें कैसे बहुच आईए तो आइए सुन ये मैं आपको बताने लगाओँ इन तमाम elements की equation मैं oxygen के साथ आपके से यह mention करूँगा तकि आपको याद भी जाए कि किस element के साथ oxygen किस S block element के साथ oxygen oxide बनाएगा किसके साथ पर अकसाइड बनाएगा और किसके साथ सुपर अकसाइड बनाएगा तो आईए स्टार्ट करते हैं गुरूप 1A से गुरूप 1A में मेरे पास इस वक्त जो मैंने शो की हैंप elements वो five elements आपको शो की हैं इन पांचों से आपको बताएंगे कि कब क्या बनेगा स्टार्ट करते हैं lithium से जब भी lithium से oxygen रिक करेगा यानि oxygen गैस रिक करेगी तो मेरे पास lithium oxide बनेगा चीकिए students यानि lithium को oxygen से रिके गौस देखेगा lithium O, LiO को मिला दिया मैंने lithium oxide अब lithium की oxidation state यहां पर minus 1 होती है हमेशा और oxygen की oxidation यहां पर minus 2 है लेहाज़ा लीथियम जब oxygen से रिक करेगा तो यह cross equivalency Li2O बन जाएगा which is lithium oxide ठीक है तो यह मेरे पास simple oxide बना क्यों oxide बना क्योंके इसमें lithium oxide के अंदर जो oxygen की oxidation state है वो minus 2 है तो आपने क्या याद करना है कि जब भी lithium से oxygen मिलेगा तो lithium का oxide बनेगा पर oxide और सपर oxide नहीं मनेगा लेकिन इसकी इसी के बरक से अगर मैं sodium को लूँ और इसको balance भी कर लें आप जब balance करेंगे तो यह 2 Li हो जाएगा 2 lithium अब चलते हैं sodium की तरफ दूसरा compound दूसरा element में बाद sodium है sodium correction अगर मैं oxygen से करवाओंगा तो यह बन जाएगा sodium O sodium आगया oxygen आगया यहाँ पर student याद रखिएगा जब भी sodium oxygen से मिलता है तो oxygen की जो oxidation state होती है वो minus 1 होती है minus 1 का मतलब यह है कि sodium के साथ हमेशा oxygen per oxide बनाएगा ठीक है लेहाजा minus 1 plus 1 एक दूसरा कैंसल करनेंगे यह NaoE रहेगा और यह बन जाएगा sodium per oxide ठीक है मैं से per oxide लिख रहा हूँ आप समझ जाएंगे यह sodium per oxide की बात हो रही है बैलन्स करने के लिए आप यहाँ पे 2 लगाएंगे और यहाँ पे 2 लगाएंगे it is sodium per oxide ठीक है student अब मैंने चलना है मैंने आपको बताना है बगाया तीनों elements which is potassium, rubidium and cesium इन तीनों से रेक करने के बाद oxygen अपने बाद super oxide बनाएगा मैं यहाँ mention करूँगा इन तीनों को चाहो तो अलग अलग कर ले आप चाहें तो इन तीनों को मैं M से रेपेसेंट कर रहा हूँ जो बगाया तीन रह गाए हैं मेरे पास यह मैंने आपको बता दिया यह बता दिया जो तीन बगाया रह गए हैं potassium, rubidium, cesium उसको मैं M से रेपेसेंट कर रहा हूँ मैं कहता हूँ M अगर रेक करेगा oxygen gas से तो M O से मिल जाएगा ठीके MO बनाएगा इस M के अंदर क्या कर चुपाऊ है मैं लिख देता हूँ यहाँ पर इस M के अंदर potassium भी हो सकता है, rubidium भी हो सकता है और cesium भी हो सकता है, जो remaining 3 हैं उनको मैंने M कह दिया तीनों के लिए equation satisfy होगी क्या होता है इसमें student, M की valency तो 1 के element दें सबकी valency plus 1 होती है oxygen की valency इसमें होती है minus half गौस देखना है student, minus half का मतलब यह है अगर आप कहेंगे sir, इसको मैं cross कैसे करूँगा one यहाँ आएगा, half यहाँ आएगा, half यहाँ आने का मतलब यह है कि oxygen के एक atom को इस metal का आदा atom चाहिए तो आप इसको multiply पर two कर देंगे और जब यह cross होता है तो यहाँ पर oxygen के दो atom यूज की जाएंगे मैं mention कर रहा हूँ, आप भी अपने पास लिख ली जाएगा इसको जब यह cross होता है students तो यहाँ पर आपने पास two आ जाएगा चीक है, कैसे two आ रहा है यह minus half है, यह यहाँ है यह plus one है, यहाँ है जब आप इसको cross करेंगे तो half किसी भी metal का atom half नहीं होता यहाँ पर आपने दोनों को multiply पर two करना होगा तो half को multiply by two करेंगे तो यहाँ 1 रजाएगा जब one को multiply by two करेंगे तो यहाँ two आ जाएगा लेहाजा इसे कहते हैं super oxide क्या कहते है students? super oxide और यहाँ पे हमारा एक सिर्फ group complete हुआ है 1A हमने वापे से repeat करूँगा 1A में मैंने क्या बता आपको 1A में यह 5 element है अब आपने याद करना है कि लीथियम से जब oxygen correction गर्वाएंगे तो लीथियम oxide बनेगा sodium के साथ per oxide बनता है जबके potassium, rubidium और cesium के साथ आपका super oxide बनता है यादि उसमें oxygen की oxidation state minus half होती है ठीक है? अब चलते हैं next, beryllium and magnesium and then calcium, stoncium and barium ठीक है? सबसे पहले मैं यहाँ आपको beryllium के बारे मत करवाँगा यह तमाम तर reaction मैंने लिखे थे 1A के लिए और अब मैं reaction life में जा रहा हूँ 2A के लिए ठीक है? 2A में फिर मैं यहाँ पर metal dash उसकर रहा हूँ यहाँ पर metal dash का मतलब है M dash का मतलब है, M bar का मतलब है metals of group 2A इसमें individual इसमें नहीं बता रहा क्यूंकि इसमें अगर मैं आपसे बात करूं तो beryllium, magnesium और calcium यह तीनों के तीनों सिर्फ simple oxide बनाते हैं यानि इन तीनों को मैं अगर M dash से represent करूं और आपसे कहूं कि इस M dash को मैं oxygen selection करवाँगा तो आप कहेंगे sir M और O मिल जाएगा M dash sorry M dash का मतलब होता है metal of alkaline metal of 2A group 2A group के metal की valency होती है plus 2 और oxygen की simple oxygen की oxidation state होती है minus 2 जब एक cross होंगे तो कुछ भी नहीं आएगा और यह M dash O बन जाएगा इस M dash O ने सारे के सारे oxide बनाने हैं क्यूंके इसमें oxygen की oxidation state minus 2 है और जब भी oxygen की oxidation state minus 2 होती है तो हम इसे oxide कहते हैं और इस metals के अंदर जो M dash उसकी है मैंने इस M dash में आप beryllium भी रख सकते हैं magnesium भी रख सकते हैं और calcium भी रख सकते हैं इसका मतलब है beryllium, magnesium, calcium के साथ जब reaction करेगा तो वह simple oxide मनाएगा जबके बाकी जो remaining है strontium और barium उनके साथ यह par oxide मनाएगा उनको मैं वापिस से represent कर रहा हूँ M dash से यहाँ पर M dash का मतलब यह है कि अब remaining जो रह गए हैं उनको अगर मैं oxygen से रख करवाँगा यह बनाएंगे MO M dash O metal फिर से 2 A group के हैं M dash O2 ठीके student M dash O2 और यह से कहते हैं हम par oxide इसमें जो metal involved है M dash से represent करूँगा और वह है strontium and barium तो यहाँ student oxygen की तमाम तर बात यहाँ complete हुई है कि किस तरह S block के element oxygen से रख करेंगे तो कभी oxide बनेगा कभी par oxide बनेगा और कभी super oxide बनेगा इससे आपने यह सीखा कि super oxide सिर्फ किसका बनेगा potassium, rubidium और cesium का super oxide बनेगा oxygen के साथ lithium का और berilium, magnesium, calcium का सिर्फ और सिर्फ oxide बनेगा जबके sodium, stontium और barium का sodium, stontium और barium का आपके पास spar oxide बनेगा यह पांचों के पांचों और reaction आपको याद होने चाहिए रेंडम्ली आपसे एंस्ग्यूज में पूछा सकता है और equation भी दी जा सकती है कि बताएं यह metal जब oxygen से रेक करेगा तो क्या बनेगा जुसमें आपको यह तमाम की तमाम चीज़ें याद होनी चाहिए कि जब oxygen से रेक्शन करेगा कोई भी S block का element तो उसमें oxide बनता है पर oxide बनता है या super oxide बनता है ठीके student अब नेक्स अपनी property भी चलते है विच इस chemical property number 4 number 4 property है reaction with nitrogen यानि आप मैंने 1A metals को alkali metals को और alkaline metals को दोनों को reaction करवाना है nitrogen के साथ nitrogen gas है मेरे पास आईए सबसे पहले 1A के metal को use करूँगा M और इसके reaction करवाऊंगा nitrogen gas N2 के साथ जब इस reaction proceed होगा तो हमाई पास बन जाएगा MN ठीक है M is for metal of alkali alkali metal and N is for nitrogen इसकी valency cross करेंगे आप metal की valency plus 3 होती है जबके nitrogen की valency minus 3 होगी ठीक है क्योंकि ये 5th A group में होता है और इसकी valency minus 3 है आप इससे cross करवाएंगे तो आपस बन जाएगा M3N ठीक है M3N बन जाएगा आपके पास students और अब मैं यहाँ पर यह general formula था 1A के metals के लिए मैं अब यहाँ पर किसकी example लूँगा आप इसकी example लूँगा मैं sodium उठा लेता हूँ कि अगर मैं इसकी जगा sodium गुलूँ और sodium correction nitrogen gas से करवाऊं मेरे पास बन जाएगा sodium N sodium nitrogen मिलाऊंगा valency cross होगी तो आएगा Na3N यहनि sodium nitrite बन जाएगा ठीक है student अब आप चाहें तो इसको balance कर ले और balance करने के लिए अगर मैं यहाँ पर देखीएगा यह 2 है लेहादा मुझे यहाँ पर 2 लगाना होगा ताकि nitrogen 2 हो जाए और 2 3 times 6 it means metal मेरे पास 6 यूज होगे जो मैंने general form में balancing की है वही आप main equation में balancing करेंगे it means 6 atoms of sodium react with 1 molecule of nitrogen gas it will form 2 moles of sodium nitride यह मैंने 1 A के बारे में आपको बताए है अब student 2 A के बारे कि अगर मैं कोई 2 A का metal यूज करूँ या नि alkaline metal यूज करूँ चाहे वह magnesium, calcium कोई भी हो तो मेरे पास nitrogen से रेक करने के बाद क्या बनेगा M-N यहाँ पर student second A group के metals की valency plus 2 होती है जबके nitrogen की minus 3 होती है इनको cross कर वाएंगे आप तो यह M-3N2 ठीक है यह बनाए M-3N2 अब इसमें क्या होगा student मैं कोई भी example लेता हूँ calcium की example लेते हैं calcium plus nitrogen जब इसका correction करवाएंगे calcium आजाएगा nitrogen आजाएगा calcium की valency plus 2 होती है नीचे आजाएगा nitrogen की minus 3 होती है यहाँ आजाएगा calcium nitride और अब इसको आप balance करेंगे तो देखिए balance करने में nitrogen यहाँ 2 हैं यहाँ भी 2 हैं लेकिन metal यहाँ पे 3 हैं तो यहाँ 3 लगाना पड़ेगा और इसी तरह आपने यहाँ पर भी three calcium के atom use करने होंगे यह होगा हमारे पास student nitrogen selection nitrogen selection nitrogen selection जब मैं 1 A की बात करूँगा तो 1 A में तमाम के तमाम metals जितने भी metals हैं आपके पास चाहब ली थी हैं sodium potassium rubidium cesium सब के सब nitrogen selection कर सकते हैं all alkali metals और बनाएंगे उनका nitride यानि we can say that here M is equal to all 1 A members ठीक है लेकिन जब मैं second की बात करूँँ तो second A में M' का मतलब है all alkaline metals यानि all 2 A members except सिर्व इसमें क्या नहीं होगा except beryllium beryllium के इलावा तमाम के तमाम metal जब nitrogen selection करेंगे तो उनका nitride बनेगा और इसकी general equation भी आपके सामने है और specific equation भी आपके सामने बोट पर mention है ठीके student यह हमारी property number 4 थी और अब हम जाएंगे last property की तरफ which is reaction with water ठीके students water से students जब हम reaction करवाते हैं किसी भी metal का ठीके चाहे वो आप alkaline metal नहें या alkaline metal नहें उसमें जब हम reaction करवाएंगे तो आपके पास metal का hydroxide बनेगा for example मैं 1 A की बात करूंगर तो 1 A में तमाम के तमाम metal को M से represent कर रहा हूं और जब मैं इस करेक्शन water से करवाँगा इस students तो नतीजे में में मेरे पास metal का hydroxide बनेगा हमेशा ठीक है metal का hydroxide बनेगा और hydrogen gas liberate हो जाएगी अब आप चाहें तो इसको balance भी कर सकते हैं याद रखेगा हमेशा इसके अंदर metal का hydroxide निकलेगा और आपके पास hydrogen gas liberate हो जाएगी और ये M रेपेजेंट कर रहा है तमाम alkali metals को यानि मैं कोई भी ले आँँ मैं लीथियम ले आँँ मैं जो है वो sodium लेयाँ, potassium लेयाँ मैं कोई भी metal लेयाँ ये तमाम के तमाम members को represent कर रहा है all alkali metals अब इसकी example भी ले लेते हैं मैं एता हूँ potassium की example अगर मैं potassium को water selection कर वाँगा तो ये potassium का hydroxide बनाएगा potassium hydroxide sorry hydrogen gas इसको balance कर लेंगे अगे आप general equation से देख लेए 2 KOH और यहाँ पर 2 potassium metal के atom यूज करूँगा यहाँ पर आप देखते हैं तो 2 A के अंदर metal को मैं M' इसको भी जब आप इसको भी जब आप water selection कर वाएंगे student तो आप पस फिर से metal है क्योंके 2 A का metal है इसकी वेलंसी पस प्लस टू है लेकिन metal जब water selection करेगा तो M' का भी 2 A के metal का भी hydro oxide बन जाएगा शर्च से वी होगी यहाँ पर आप देखते तो metal of 1 A की वेलंसी प्लस 1 होती है hydroxy line की माइनस 1 होती है cross होती है तो आप पस कुछ भी नहीं बचता नीचे जबके 2 A के metal यह नि M' से जब आप लेक्शन करवाएंगे alkaline air petal से M' की वेलंसी होती है plus 2 जबके hydrogen, hydroxyl की वेलंसी माइनस 1 होती है जब आप वेलंसी क्रॉस करेंगे तो आपके पास यहाँ पर 2 आ जाएगा 4H है आपके पास 2 O है यहाँ घंडी हो जाएगा जबके metal का only one atom यूज़ करेंगे अब आएगे किसी example को लेते हैं मैं यहाँ पर एक calcium की example ले लेता हूँ अगर मैं calcium का reaction water से करवाऊँगा तो मुझे यकीन है कि इसमें बनेगा calcium hydroxide क्योंके हमने यही पड़ा के metal जो भी उस करेंगे उस metal का hydroxide बनेगा और hydrogen gas लिबरेट हो जाएगी जबके इसको balance करने के लिए आप water के 2 molecules कर रहे हैं और मैं भी यहाँ पर 2 molecules करूंगा this is the reaction for all alkaline metal except magnesium magnesium के साथ ऐसा reaction नहीं होगा जबके magnesium के साथ हलका साथ को अपने water को boil करना होगा लेहाजा मैं यहाँ mention नहीं करूंगा मैं सिर्व आपको यह बतायता हूँ कि अगर इसकी जगा सिर्व और सिर्व मैंगनेशियम आ जाए चुके 2A में सारे metals है magnesium जब आता है तो specifically हमने यहाँ पर reaction मिलकुल सेम है यहाँ इसको boil करना होता है तोड़ासा और फिर हमारे पास बनता है magnesium hydroxide ठीक है बाकी reaction रुकल सेम है सब सेम होगा लेकिन मैं अलग से से रिखा है ताकि आपको समझ में आए कि तमाम metals के लिए boil करना नहीं होता है तो हमें इसको boil करना होता है इसमें स्टार बना तो कि आप इसको अलग से देखें कि यह अलग रेक्शन है इस तरह student arts class में हमने S block element यानि तमाम के तमाम Alkali metals और तमाम Alkali metals की कुछ chemical properties है की I think five chemical properties हमने यहां पर की है और five में भी हमने तमाम metals को use किया है hopefully आपको class समझ में आए होगी इंशालला आपसे मिलते है next class में नए topic के साथ तब तक की इज़ात देए students अलाहाफिस